आज कि हमारी क्लासेज में हम आपके साथ डिसकस करेंगे डेटा फिल्ड तो एक्सल सीटे सबसे पहले हम बात करते हैं डेटा के बारे में बारे में जिसे हम नम्बर्स यहाँ डालते हैं कि आपका इंटरनेट बहुत स्लो है इस इंटरनेट पर आप लास नहीं ले पाएगा कि आप कि आप यहां पर हमारे पास देटा है जन्रली हमारे पास सबसे पहला आप्शन आता है और पर शम का और शम मतलब कि जब मैं इस पर क्लिक करूंगा तो आप्टमेटिकली सम लग जाएगा यहां पर आप देख रहे हैं हमने क्लिक किया आप इसमें आप्टमेटिकली सम लग गया तो इसमें आप यहां पर आवरेज यहां पर काउंट नंबर इस तरह के चीज़ें भी लगाज़कते हैं इसका बेनेफिट क्या होता है कि हमें फॉर्मूला लिखना और डेटा को स्लेक्ट करने की जरूरत नहीं पर दिया है यह आपका स्लेक्ट हो जाता है स्लेक्क संदै को आपकर्णा रही से फिलरा से लॹशना इसका कंत्रोली कर सकते हैं कमद्स मीनिन फिल राइस आ यहां और रिileeए में में रागाता हूँ और रैक इंटी की फॉमुले में हम și ctrl R and ctrl D करते हैं तो उपर से निची के तराफ फिल ओजाता है तो यह हमारा फिल होता है ctrl R से आपका right के तरफ फिल होता है उसी चीज को ctrl D करते हैं ते down के तरफ होता है आप जाएंगे तो यहाँ पर दी जाएगा right and down आप और लेप्ट कोड बेंट करना पढ़ेगा इसके लिए कोड अबलेबल नहीं है ओके ओके अब बात करते हैं कि इसकी फिल की फिल से पहले हम बात करेंगे एक क्रॉस वक्षीट में एक क्रॉस वक्षीट के आता है यही बहुत अच्छी चीज यह जिसे कि आपके पास कई सारे शीट से कई साथ है हिए हम आतों मालिजे मुझे यहां में यहां पर क्लिखना बाकी सब लिखना तो हम यहां कि सब कर देथ और फिस पर हम टाइप करें बेड इसमा जो भी हम ओमिंट करेंगे वो तो सिर्फ शीट वर्म पे नहीं हर एक सीट पे होगा सेन लोकीशन पे हमें क्या करना है ज़िए एक सीट के साथ अगर स्टार्टिंग और एंड में कलिक करते हैं तो जितने भी सीट से सारे सीट आपकी स्लेक्टेड हो जाते हैं तो अगर आपको चाहते हैं कि मुझे सिर्फ सीट कुछ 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 शीट करना है तो आप सिर्फ के जगा पे कंट्रोल का इसे इत्मान करेंगे तो मैं यहां पर मानेजर टाइम लिखा तो कंट्रोल करने से क्या होगा कि कुछ कुछ एरिये पी ही है अब सीट 4 को देखें नह मैं सिर्फ के साथ नास्ट में स्लेक्त किया पूरा सीट स्लेक्टेड है उपर पर में ग्रुप भी आरा है तो यहां पर हमारे पास क्या है fill के अंदर across worksheet across worksheet में हमें solid मिलती है कि हम सिर्फ content को करे मतलब जो typing है उसको करे या format को करे या all को करे वो बाकि सारे sheet पे same format में same locations पे आ जाएंगे तो आप लोगस मिनना आया है इसमे रता जी या राहूल जी करेंगे रिकार्डिंग स्टार्ट नहीं किया अल्ट प्लस आल करेंगे अप्की सेशन को रिकार्ड कर लें अगर कौन सा प्रेश्ड बना है अल्ट आर्ट आर्ट या ओकि माई डॉक्मेंट के जूम फोल्डर में आज की रिकार्डिंग से बजाएगी तो इन फ्यूचर में आपको दिखकर नहीं होगा ओके साथ थैंक आगे बढ़ें आशाथ अब अगला उप्शन इसमें ए तो ठीक है अब अगला उप्शन इसमें आता है सरीज का हुआ है अब सरीज को देखते हैं इसमें कश और व्हेन इसमें सरीज क्मांड में आपके बाद कॉलंग है हमने linear select करिया step value मतलब कि एक value से दुश्रे value के बीच में जो gap होगा one होगा और stop value मतलब कि कहां तक जाएगा तो 20 तक जाएगा तो 20 तक ही जाएगा नहीं छोड़ेंगे तो selected area तक जाएगा कि हमने linear select किया है उसके बाद अगर हम मात करें series की तो series में हमाँ पास growth है अग्रोध में का multiplication होता है तो हमने 2 दे दिया तो हर number 2 से multiply हो जाएगा इस तरह से 2 से multiply हो जाएगा तो स्रीज में हमाँ पास multiply अब अगर माल लीजिए हमने यहां पर कोई date डाला जैसे माल लीजिए यहां पर हमने date डाला और मुझे इसमें date को हमने select करके drag कर दे रहे तो पूरा date आ जाता है तकि मुझे इसमें Saturday हमने नहीं चाहिए या सिप मन्त बाइच चाहिए येर बाइच चाहिए तो we use the series में हमारे पास यहां weekday कर देंगे तो सिप Monday to Friday आएगा और मन्त कर देंगे तो हर महीन की जो date है और date आएगी यह कर देंगे तो हर साल के लिए तो यह आपके ऊपर depend करता है कि क्या यूज करें यह हमारा series का option था अब सीज के option में आगे बढ़ते हैं justify justify यह बहुत अच्छा topic है जैसे माल लीजिए में कुछ name of person यहां पर रख देते हैं आपके सामने कुछ name of person अंदे रख दिया अब मुझे इन name को एक cell में कठा जोड़ना है जो आप name दीख रहे हो इसको मुझे एक cell में कठा जोड़ना है राइट तो कैसे जुरेगा कोगी concatenate लगारा तो मुस्किल है हदर कि 2019 में इसके लिए concate और join का formula आ गिया है फिर भी अगर 2016 में 13 में तो क्या करेंगे तो उस case में यहां पर हम करेंगे या column को बढ़ा करेंगे फिर इसको select करते हैं और यहां पर हमारे सामने justify का option आता है काम यह नहीं है कि सब को एक cell में कर देना है इसका काम है कि cell में जितना attack है जितना column का size है उसके according तो आपके पास बढ़ा number है तो column को बढ़ा कर लिजिए then justify किजिएगा तो आपके सामने पूरा data एक साथ space के साथ collect होके आ जाएगा तो मुझे वापस एक एक cell में करना है तो मैं column के size को छोटा कर दूँगा और फिर मैं यहां से justify करूँगा तो यह आपको अलग-अलग cell में वहाँ पचला जाएगा लेकिन इसको ठुठाव चांटीन में करने के लिए concrete formula है यह एक बार select कर लिजिए आपको कर देता है separator चाहिए तो text join का formula है वह इस्तमाल कर सकते हैं इसमें हमने बोला कि comma और फिर हम इसको इनोर में blank छोड़ देते हैं और यहां पर पूरी text को select कर देते हैं तो comma या space जो भी देंगे उससे सब को select कर देगा यह हमारी थी justify अब अगला आता है हमारा flash field तो flash field को ध्यान से देखिएगा flash field क्या करता है flash field काम करता है separate करना का जैसे name हमने लिखा हमने लिखा पूजा हमने लिखा पूजा हमने लिखे पूजा sing यहां सर्मा मुझे इसमें से first name and last name को लग करना है first name and last name तो इसमें text to color और भी बहुत सारे पूजा हैं लेकिन हम यहां पे अमारी जी कि हमने लिखा पूजा और फिर enter मार दिया फिर इस पे cursor रखा और हमने आसे लिखा तो पूजा को read करेगा और वो बाकिस सम में से उस सेंग position का data अलग कर देगा ऐसे यहां पे मैं करता हूँ sing और मैं यहां से flash fill करता हूँ तो सिंग बाले सारे के सारे अलग हो जाएंगे हैं ठीक है कि इस तरह से हमारे पास dates हैं जिसे कि हमने यहां पर देट दिया तो डेट में से मुझे माल लिजा मंत अलग करना है तो मैंने मंत जैन लिख दिया और यहां पर हमने flash fill कर दिया तो हर मेने की जैन मंत हर डेट की मंस अलग हो जाएगा अबने numbers दे रखे हैं लेकिन numbers में में प्रॉलम होता है कि आपका sequence मतलब की series सेम होना चाहिए यह से में दो डिजित निकालना है था हमने 1,2 करके answer मारा और फिर इस पर flash fill कर दिया तो first two letter सबका अलग हो गया लेकिन अगर example के तौर पर बताओं कि यहां पर कुछ कम number यहां पर जादा number है अगर मैं यहां पर one two करूंगा और फिर मैं यहां से flash fill करूंगा तो थोड़ी से दिक्कत हो सकती है तो first निकालना था इसलिए आपको सही दिख रहा है अब मैं आब है बोलू कि मुझे यहां पर 23 निकालना है मिदल का है तो इसमें पैसे निकाल दिया और तारइस इसमें ब्लंक चोड दिया बंदरा निकाल लिए तो ऐसी प्रॉलम होने की चांसे हैं तो आप इस ध्यान से कीजिएगा अब ऐसे मुझे यहां पर अगर डेश्मल्स पॉइंट्स अलग करने हो कि मैं नंबर्स है तो मुझे इसमें से डेश्मल्स अलग करने हैं तो इसमें 0.96 दिया और मैंने इसको सेलेक्ट करके यहां से फ्लैश्मल्स फिल कर दिया तो इस सारे डेश्मल्स अलग हो है लेकिन कभी ऐसी प्रॉलम्स हो सकती है जिसी दोनों का सेम हो जिसी डेश्मल्स ही रही है यह हर किसी एक्जाम्पलिक लिए बता रहा हूँ कि जिसे पचीज पैसे रुपे पचीज पैसे अब इसमें आपके सामने कई सारे नंबर्स है अब प्रॉलम्स यागा कि अगर मैं आपके 0.25 करूँ तो एकसल कन्फ्यूज हो जाएगा कि आके निकालना क्या है तो इसमें आपको जवरी नहीं है कि मैं स्टार्टिंग में करें किसी प्रॉलम्स अब बारा बारा हुआ तो भी तो दिक्कत है तो उस केस में जवरी नहीं कि हम शुरूआप में करें हम यहाँ नीचे भी कर सकते हैं जिसमें डिफ्रेंट हो 63 और इसको सेलेक्ट करके और उसको फ्लैश फिल कर सकते हैं तो बाकि सब में अटमेटिकली आ जाएगा दो किलियर ओर है ? हम बात करते हैं किलियरका जिसे इस data को हटाना है तो जोग 59 करते हैं पूरी comment कोNetी करेंeti फुल्स पैले टीन प्राफ़लम meeting पर दीन आगर दीन दो रिलीट होने के चांस्ज हैं दूसरा अगर इसदे कूं कुल फॉ मर लगा हुआ है तो वहां आरफ आजाएगा तीसरा यह अपका पूरा फॉर्मेट चेंज हो जाएगा जिसे यहां पर वैलू है लीट मारते ही वैलू इदर आ जा रहा है प्रिंटिंग मरना में तो मैं जाओंगा तो घूल हो जाएगा यहां पर चेंज कर दो कमेंट कर दो कंटेंट क्लियर कर सकते हैं नो मैंने to sum के बारे में बताया थे के बारे में बताया फिल में आपका flash फिलिंपोर्टेंट था यह सौर्टकर्ट, कंट्रोल, कंट्रोल आरे के वारे में आपने जाना, और क्लियर आपने क्लियर करने जाना अगना प्रपीक हमना शौर्टिंग एंड फिल्टर का है, जो कि हम बहुत ज़़ा यूज करते हैं लेकिन उससे पहले मैं चाहूँगा प्रैक्टिस कि आप फ्लैस फिल्टर के उपर प्रैक्टिस करें और फ्लैस फिल्टर के तक्रीबन 20 एक्जामपल मुझे बना के दे, 20 एक्जामपल आप बना के मुझे दे, इसले सीट पे